आज के इस वीडियो में अपन जिस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो अपन के jee mains के नाइन्थ जनवरी 2020 के सिर्फ फर्स्ट का क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपने क्या करा है कि a spherical iron ball of 10 centimetre radius is coated with a layer of ice of uniform thickness that melt at the rate of 50 centimetre cube per minute. यहाँ पर डाल दीजिए per minute. When the thickness of ice is 5 centimetre then then the rate in centimetre per minute at the at what the thickness at which the thickness of ice decrease is. अपने के पास क्या कर रहा है कि जब थिकनेस पाँच फाइव सेंटीमीटर हो जाए आइस का, तब अपने पास उस टाइम में जो डिक्रीजिंग रेट है वो अपने के पास बताने के लिए कह रहा है। चलिए सबसे पहले अपने पास एक मेटल बॉल बना लीजिए, जो कि अपने पास स्फेरिकल बॉल दे रखा है। ये अपने पास एक स्फेरिकल मेटल बॉल है, इसके बाहर अपने के पास एक आइस का थिकनेस, आइस का अपने के पास क्या जमा हुआ है, तो अपने के पास आइस, ये यूनिफॉर्म थिकनेस का आइस अपने के पास जमा हुआ है। ठीक है, अब अपने के पास इस जो ये मेटल बॉल है इसका अपने पास रेडियस दे रखा है, कितना दे रखा है रेडियस, तो 10 सेंटीमीटर। ठीक है, अब अपने पास इसका जो थिकनेस है वो अपने पास कुछ मान लेते हैं एक सेंटीमीटर के बराबर मान लेते हैं, इसका जो थिकनेस है एक सेंटीमीटर के बराबर। ठीक है, अब अपने के पास ये जो है ना डिक्रीजिंग रेट दे रखा है डीबी बाई डी टी, ये जो अपने पास मेल, ये जो बर्फ है ये पिघलना स्टार्ट होता है कितना सेंटीमीटर पर मिनट से, तो 50 सेंटीमीटर क्यूब पर मिनट से। ठीक है, पर मिनट यानी डीबी बाई डी टी आपने पास दे रखा है। अब अपने पास क्वेश्चंस में एक चीज है कि थिकनेस ऑफ आइस किस बराबर माने, एक्स के बराबर। ठीक है, तो यहां से अपने पास जो टोटल रेडियस है जिसको कैपिटल आर मान लेते हैं वो अपने पास टेन प्लस एक्स के बराबर हो जाएंगे, हाँ या ना। ठीक है, तो इसका वॉल्यूम अपने पास किस पर आ जाएंगे, तो वॉल्यूम अपने के पास आ जाएंगे four by three pi r cube के बराबर होते हैं। ठीक है, तो फोर बाई थ्री अपने पास एज इट इज, पाई तो कांस्टेंट है, आर के जगह अपने पास किसके बराबर हो जाएंगे, तो टेन प्लस एक्स, इनका अपने के पास होल क्यू के बराबर। अब अपने पास वी है, ये अपने पास दे रखा है। क्वेश्चंस में अपने पास जो पूछ रखा है ना वो अपने पास ये नहीं पूछ रखा है, क्वेश्चंस में कुछ और पूछ रखा है। क्या पूछ रखा है, तो d x by d t, यानी ये जो अपने पास मेल्ट हो रहा है किस रेट से मेल्ट हो रहा है, तो d x by d t, ये जो रेडियस कम हो रहा है वो अपने पास, ये जो थिकनेस कम हो रहा है ये किस रेट से कम हो रहा है ये अपने पास पूछ रखा है। तो चलिए काफी ज्यादा सिंपल है, सबसे पहले अपने पास इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। कीजिए डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो अपने पास किस तरह आ जाएंगे, तो d v by d t और इक्वल टू यहां से अपने पास किस तरह आ जाएगा फोर बाई थ्री पाई, सबसे पहले पावर का डिफ्रेंशिएशन, तो ये आ गया three into ten plus x इनका होल स्क्वायर और इनटू में अपने पास किस तरह आ जाएंगे, तो d x by d t के बराबर बराबर। अब देखिए अपने पास क्वेश्चंस में ये अपने पास पता करना है, ये एक्स इक्वल टू दे रखा है और ये भी दे रखा है, तो अपने पास तीन अननोन है जिसमें दो दे रखा है, एक, एक अपने पास पता है, पता करना है, तो पता कर सकते हैं। तो एक्स इक्वल टू अपने पास फाइव सेंटीमीटर दे रखा है, तो यहाँ से अपने पास d v by d t दे रखा है फिफ्टी के बराबर, और ये तो तीन तीन तो गया, इक्वल टू आ गया अपने पास फोर पाई के बराबर, और ये आ गया अपने पास टेन प्लस फाइव इनका होल स्क्वायर के बराबर बराबर, और इनटू में आ गया अपने पास d x by डी टी के बराबर। ये तो अपने पास ऐसे ही किया गया, ये अपने पास इससे नहीं जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या सॉल्व कर लीजिए, तो ये आ गया अपने पास फिफ्टी इक्वल टू आ गया अपने पास फोर पाई, पाई को अपने पास एज इट इज रहने दीजिए क्योंकि आंसर में अपने पास पाई के टर्म है। तो ये आ गया पंद्रह गुने पंद्रह D x by D T के बराबर। अब बताइए यहाँ से अपने पास D x by D T निकाल सकते हैं, तो यहाँ से D x by D T equal to आ गया अपने के पास फिफ्टी और अपॉन में आ गया अपने पास फोर पाई मल्टीप्लाइड बाय पंद्रह गुने पंद्रह के बराबर। तो यहाँ से अपने पास कैंसिल आउट कीजिए, तो तीन पंचे पंद्रह और ये आ गया अपने पास दस पंचे पचास, तीन पंचे पंद्रह और ये आ गया दो पंचे दस, दो दूनी चार के बराबर। यहाँ से आ गया अपने पास D x upon D T, यही अपने पास फुल एंड फाइनल आंसर आ जाएंगे। वन अपॉन तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह, तो वन अपॉन एटीन पाई के बराबर बराबर। तो ये आ गया अपने पास one upon eighteen pi is the correct answer. तो वन अपॉन एटीन पाई देखिए कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी में अपने पास दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या आ जाएंगे इनके करेक्ट आंसर हो जाएंगे बराबर। इसमें किसी को दिक्कत परेशानी है तो बताइए। तो ऑप्शन नंबर सी क्या आ जाएंगे इनके करेक्ट आंसर। तो ये रहा अपने के पास ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ये थे अपने के पास jee mains के नाइन्थ जनवरी 2020 के सिर्फ फर्स्ट का क्वेश्चन था और बढ़िया क्वेश्चन था। तो बस इतना इस वीडियो में। अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका सही लग रहा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको फ्यूचर में मिलती रहे। तो बस इतना इस वीडियो में, मैं आपसे मिलता हूं एक नए वीडियो में, तब तक ले stay happy, stay healthy and good bye.